डोरथी जॉनसन gyas ahmad gaddi का अफसाना है। डोरथी जॉनसन पूरा नाम क्या लिखूं? डोरथी लामार। दुबले पुतले बंगाली दु, दुबले पुत, पतली बंगाली ज्वेलर की आंखें ऐनक के दबीज शीशों के पीछे तंज से मुस्कुराईं और एंग्लो इंडियन लड़की जो अपने सोने का हार ज्वेलरी को दे दे चुकने के बाद सोच के समुंदर में डूब गई और जिसके बाल रेशमी नहीं थे और जिसके फ्राक की उड़े उड़े हुए रंग ने बंगाली ज्वेलर्स को इस कदर गहरे तंज करते करने पर आमादा कर दिया था, चौंक उठी जैसे किसी ने उसे एक मोटी एक मोटी गाली जड़ दी। हुआ हवा में उड़ते हुए भारी बालों को लपेट लट को फेरते हुए कहा, नहीं डोरथी जॉनसन, लामार होती तो हिंदुस्तान की एक मामूली से शहर के हाँ जलील सी दुकान में अपना जेवर बेचने ना आती और ना ही। वो बोलते बोलते हाँ वो बोलते बोलते अचानक खामोश हो गई। सफ़ेद कागज़ पर दौड़ती हुई फोर्टीन पेन की फाउंटेन पेन की सुनहरी निब को देखने लगी, जो नन्हे नन्हे खूबसूरत हरूफ बनाती हुई बड़ी तेज़ी से अपने पीछे सियाह नक्श छोड़ती हुई चली जा रही थी। उस उस पर दस्तखत कीजिए मैडम, बंगाली ज्वेलर ने कहा। तेज़ी से दौड़ती हुई निब कब रुकी उसे उसका ख्याल भी ना रहा। अचानक बड़े बड़े से सफ़ेद मोटे खाट खाते की तहरीर पर उसने एक तायराना नज़र डाली और फिर जल्दी से ज्वेलरी की बताई हुई जगह पर दस्तखत कर दिया और एक सौ रुपये एक सौ दस रुपये के नोट संभालती हुई वो साइकिल के अगले चक्के को दबाकर हवा देख रही थी कि फिर बंगाली ज्वेलरी की आवाज़ आवाज़ ने उसके कान में पिघलता हुआ सीसा उंडेल दिया। और रुपए की ज़रूरत आ पड़े तो बेतकल्लुफ़ आ जाइएगा मैम मैडम। जेवरी ने जेवरी ने भी हो तो कोई हरज नहीं, जेवरी ना भी हो तो कोई हरज नहीं, सिर्फ आपका होना काफ़ी है। उसके जी में आया आई के तमाम तमाम नोट चाक करके कमीने ज्वेलरी के मुंह पर दे मारे और पीछे पीछे कर और चीख चीख कर रोने लगे, लेकिन वह ऐसा ना कर सकी। दूसरे लम्हे में उसके तख्त शऊर में जौन खासा हवा है जो खासा हवा है बेबसी की हालत में नमूदार हुआ और वह चुपके से और वह चुपचाप घर की तरफ जाने वाली सुनहरे सड़क पर हो ली। डोरथी जानती थी कि ज्वेलरी सिर्फ ज्वेलरी ही नहीं बल्कि दलाल भी है। वह लड़कियों को फांस कर शहर के कारखानेदारों दारों कारखानदारों, मिल मालिकों और रईस अफसरों के सुपुर्द कर देता है और इस तरह काफ़ी रुपए वह कमा लेता है। एंग्लो इंडियन लड़की के तो वो वो टोह में रहता है जैसे ख़रीदार ख़ास तौर पर पसंद करते हैं। इस तरह दूसरी लड़कियों के मुकाबले में उसे ज़्यादा दलाली मिल जाती है और उसने सब उसने ये सब कुछ जानते हुए इसी ज्वेलरी के इसी ज्वेलर के पास जाना मुनासिब समझता था। वह ज्वेलर शहर के कुछ किनारे रहता है। उसने सोचा जेवर बेचते हुए उसे कोई जाना पहचाना हुआ आदमी देख ना पाएगा। उसने सोचा था अगर अपना आ, अपने आ, अपना आप ठीक हो तो कोई किसी का कुछ नहीं बिगाड़ सकता। ज्वेलर को इतनी जुर्रत ही ना होगी कि वह किसी शरीफ खातून को आवारागी आवारगी की दावत दे दे सके। वह औरतें तो आप ही ज्वेलर के पास इस गर्ज़ से आती हैं जो कमीनी कमीनी हैं, जिन्हें गुनाह ने कुछ इस कद्र मलबूस कर दिया है कि वह चंद रुपए या एक लम्हाती ऐश के लिए अपनी असमत तक बेच डालती हैं और यूं वह अपनी लज अपनी ज़िल्लत का सामान आप पैदा कर लेती है। इंसानियत के आला तरीन जौहर को तबाह कर देती है। वह तो शरीफ है, ज्वेलर को कैसे जुर्रत हो सकती है। लेकिन बंगाली ज्वेलर अपनी कमीनगी से बाज न आया। उसने डोरथी को को भी गुनाह की दावत देते हुए झिझक कर महसूस ना की झिझक देते हुए झिझक महसूस ना की और आज वह बंगाली ज्वेलर की अछाली उछाली हुई कीचड़ को अपने दामन पर साफ देख रही थी। डोरथी सोचते सोचते फिर अपने ख्यालों की गहराइयों में डूब सी गई। साइकिल दूर दूर ये दरख्तों का मकानों के बीचों बीच गुजरने वाली अकेली व बेवा की छाती की तरह वीरान रहने वाली सड़क पर आहिस्ता आहिस्ता रेंग रही थी। सियाही माइल सब्ज़ दरख्तों की कतार पीछे घिसकती जा रही थी। साइकिल पर बैठे बैठे डोरथी ने नज़र उठाकर देखा। सड़क का बायां मोड़ करीब था, जहां से उसे अपने घर की तरफ जाने वाली सड़क मिलती थी। सुर्ख ईंटों वाला गिरजा उसके सामने था। गिरजा के ऐन पेशानी पर गंदा था, गुंदा था। यीशु मसीह ने कहा, यीशु मसीह कहाँ कहाँ उठ और लड़की उठ खड़ी हुई। डोरथी ने सोचा, काश कहीं खुदावंद यीशु मसीह मिल जाता। उसी वक्त इसी वक्त अपना सर पूरे खुलूस से उसके कदमों पर डाल कर कहती, ए मर्द लड़की को ज़िंदा, ए मुर्दा लड़की को ज़िंदा करने वाले मुक़द्दस खुदा, तुझसे एक बेबस और लाचार लड़की की दुआ कर रही है कि तुझे तेरी माँ वर्जन मेरी की असमत कर की कसम कि मेरी असमत की मौत से पहले खुद मुझे मौत आ जाए, मुझे इस जहां से उठा ले अपने पास अर्श के बुलंदी पर, जहां पहुंचकर कोई बंगाली ज्वेलर्स मुझ पर कीचड़ ना उछाल सके। गिरजा फला, फलांग भर पीछे रह गया। उसकी साइकिल की अगली सड़क पर मूंग डलती चली जा, जा रही थी। डोरथी को यूसुफ कहीं ना मिल सका। जब वह अपने कमरे के करीब आई तो अंदर से जॉन के खांसने की आवाज़ ने उसे चौंका दिया। वह जल्दी से साइकिल को दरवाजे वाले जीने से लगाकर अंदर लपकी, लेकिन इतनी देर में जॉन की खांसी बंद हो चुकी थी और तकिए के सहारे नीम दराज खुली हुई खिड़की से बाहर की जानिब देख रहा था और आहिस्ता आहिस्ता तौलिए से पेशानी पर आए हुए पसीने को खुश्क किए जा रहा था, जैसे मीलों की मुसाफत तय कर लेने के बाद वह बिल्कुल निढाल हो गया हो। डोरथी ने खिलाफ तवक्को जॉन का चेहरा उतरा हुआ देखा। जॉन के कानों में जब डोरथी के कदमों की चाप गई तो उसने गर्दन घुमाई। आ गई डार्लिंग, मैं तुम्हारा इंतज़ार कर रहा था। क्यों, कैसी तबीयत है तुम्हारी? डोरथी सामने वाले स्टूल को पलंग के करीब खींच कर बैठ गई और जॉन के हाथ से तौलिया लेकर उसके पसीने को खुद पोंछने लगी। कुछ नहीं डोरथी, आज ज़रा खांसी आ गई है, शायद खून भी आया है। खून?
डोरथी को ऐसा महसूस हुआ जैसे उसके सीने में किसी ने तेज़ और जहर में भीगा हुआ नश्तर चुभा दिया हो। तीन महीने के बाद आज फिर खून आ गया था। डोरथी ने देखा जैसे वह डूब रही थी समुंदर के बीचों बीच। तूफान की यलगार में डूबने से बचने के लिए उसने इंतहाई कोशिश की। सात पीर मा, सात पैर मार मारते थपड़ते उछली और जब उसे यकीन हो गया कि वह जल्द ही साहिल से जा लगेगी तो यकायक उसे फिर गैर मरई हाथों ने समुंदर के बीचों बीच फेंक दिया। फिर वही तूफान, वही थपेड़े। वह सोच की गहराई में डूबती ही चली जा रही थी। फिर आज ही आप ही आप चौंकी। देखा तो जॉन टिटक टिकटिकी लगाए उसे देख रहा है, उदास गम दीदा, जैसे डोरथी के दुखों के दुखों के एक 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 लम्हे, एक एक पल से वाकिफ़ हो। उसके दिल की गहराई में सुलगती हुई आग में उसके साथ खुद भी जल रहा जल रहा हो। डोरथी, जिसकी आँखों में आंसू आ गए थे, वह जो भूल गई थी कि डॉक्टर ने जॉन के सामने मगमूम रहने की सख्त ममानियत की है। अपने आँखों में आए हुए दिल के खून को चेहरे फेर कर खुश्क करके जॉन देख ना पाए। मेरे जाने के बाद कहीं तुम गए थे? हाँ, ज़रा सामने सड़क तक। अकेले घर में बैठे बैठे तबीयत घबरा रही थी, सोचा ज़रा टहल लूँ, जी बहाल हो जाएगा। आते आते बहुत थक गया था डार्लिंग। डोरथी जानती थी कि डॉक्टरों ने जब उसे बिस्तर से उठने तक को नहीं कहा है, जॉन इतना चिल्ला चला तो फिर खून आ गया होगा। वह जॉन को एक मिनट भी तन्हा नहीं छोड़ती थी कि वह इन वह उठना चाहे तो अकेले में कैसे उठ सकेगा। आज उसकी मेहनतों पर पानी फिर गया। जो जो डर लगा डर लगा हुआ था वही हुआ। काश वो आज इसे तन्हा छोड़कर नहीं जाती या जाने से पहले उसे हर तरह की ताकीद कर, कर दी होती। उसके जी में आई कि वह बाहर निकल पड़े और आंखों में बह अंधे हुए सैलाब को छोड़ दे, ताकि इस तरह से उसके दिल का सारा गुबार, सारा दर्द दुख धुल जाए। लेकिन वह जॉन को छोड़ कर ना जा सकी और सैलाब को जब्त कर लिया। उसने सोचा वह जॉन से पहले खुद नहीं मर सकती। इंसान कितना मजबूर है। वह सोचती रही, सोचती रही और आफताब दर घने दरख्तों के नीचे उतर गया। धीरे धीरे फिजा में धुंध लगा फैलने लगा और उस माहौल और भी उदास हो गया। डोरथी पलंग पर बैठकर जॉन के सर को अपने गोद में लिए आहिस्ता आहिस्ता सहलाती रही। उसकी आंखें दूर आसमान पर फैली हुई शफ़क पर लगी हुई थी। वह धुंध लगे में जज़्ब हुए होती जा रही थी। जॉन अपना सर उसकी गोद में रख कर सो गया था। उसने आहिस्ता से उसका सर उठाकर तकिए पर रख दिया। कमरे में धुंध लगा कर लगा हाँ गहरा होता जा रहा था। वह लुटे हुए इंसान की तरह बोझल कदमों से लैंप तक गई और लैंप रोशन कर दिया। उसने देखा मेज़ पर बेकरी वाला लड़का न जाने कब रोटी रख चला गया था। रोटी देखकर जैसे सोई हुई भूख बेदार हो गई। वह एहसास हुआ कि वह सुबह से तो दो तो दो तो एक चाय की प्याली पर अब तक है। उसने सोचा इसे कुछ खा लेना चाहिए। भूख तो आदमी को और भी निढाल कर देता है देती है। हाँ खो खो ओ हो ओ हो। वह वह अभी सोच ही रही थी कि उसका शौहर खांसी के बाइस नींद से जाग उठा और फिर खांसी का तसलसल कुछ इस तरह बंद बंध बंध गया कि डोरथी डोर डर गई कि मबादा उससे कुछ ना हो जाए। जॉन खांसता ही जा रहा था और डोरथी उसे बाजुओं का सहारा दिए उसकी पुश्त पर आहिस्ता आहिस्ता हाथ फेरती रही थी। निहायत घबराई हुई। फिर जॉन की खांसी धीरे धीरे तदरीजी तौर पर थम गई और वह कटी हुई शाख की तरह डोरथी के बाजुओं में झूल गया और सर को पलंग से नीचे करके ठोकता रहा। डोरथी मत मतहश निगाहों से चिराग की रोशनी में उसकी थूक और खंखार के साथ आए हुए खून को सुर्ख को सुर्ख को देखती रही। करीब था कि वह खुद बेहोश हो जाती कि उसने ज़ब्त किया, अपने आप को संभाला। देखो डरो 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 खून तो नहीं, देखो ज़रा खून तो नहीं। डोरथी ने पलंग से झाँक कर एक दफ़ा देखा और कोशिश करने के बावजूद वह झूठ ना बोल सकी। वह सच भी बोल वह ना सच बोल सकी। खामोश रही। दिल में उठते हुए तूफ़ान को दबाए, आंखों से बह बहे आने वाले सैलाब को थामते थामे। कुछ लम्हों के बाद जॉन ने खुद ही झांक कर देखा। लैंप की मदकूक रोशनी में फर्श पर बिछा।
सर सर पर, फर्श पर जा बजा खून के धब्बे नज़र आए। डोरथी ने देख के ये देख कर अचानक उसका रंग जर्द हो गया है। वो पेशानी और चश्म पर पसीने पड़े तेज़ी से बहने लगे हैं। तौलिया लेकर जॉन को के पसीने को खुश्क करने लगी। उसने महसूस किया कि उस वक्त उससे ज़ब्त करना है। वो जॉन को क्या संभालेगी? वह खुद निढाल होती जा रही है। वह खुद बरसों की मरीज़ नज़र आने लगी है। और फिर उसकी इस कैफियत की तरफ जॉन का ख़याल गया तो वह मदहश नज़रों से देखते हुए घबराए हुए लहजे में बोला, क्या हुआ डोरा, तुम इस कदर घबरा क्यों रही हो? अचानक डोरथी को एहसास हुआ कि उसका यूँ परेशान होना उसकी बीमार खाविंद के लिए किस कदर मुज़िर साबित हो सकता है। जॉन के लिए जहर से कम ना होगा। उसने जॉन की पेशानी का एक तवील मोहब्बत आफरीन बोसा लिया और बोली, नहीं डार्लिंग, कुछ भी तो नहीं। और ये कहते कहते उसका दिल भर आया और उसके जी में आई कि आज वह जॉन से लिपट कर फूट फूट कर रोए, कुछ इस कदर कि उसका दर्द धुल जा कर बह जाए। और लरज़ता हुआ निचला होंठ दांतों तले दबा दबा दबाई रही दबाई रही। बहुत खून आया है ना डोरा? डोरथी ने सोचा जवाब में कह दे नहीं, मगर वो सामने पड़े हुए खून को देख रही थी जो फर्श पर जमकर कलेजी की तरह हो गया था। एक सख्त और पथरीली है हकीकत जिससे फरार मुमकिन नहीं। वो जॉन के इस सवाल का जवाब ना दे सकी। अब जॉन उसके चेहरे पर से नज़रें हटाकर जंगले से बाहर खुले हुए आसमान को तक रहा था, जहाँ दरख्तों के झुंड पर से चांद ऊपर उठ रहा था, जिसके चेहरे पर भी वह जर्दी छाई हुई थी। ना जाने किसके सोग में, ना जाने किस गम में। और अब तो उसे जॉन की ज़िंदगी से मायूसी हो चुकी थी। वह जॉन के करीब स्टूल पर बैठी अपने ख़यालों में डूबी रहती। उसके कान में जैसे कोई कहता रहता, ये सब झूठ है डोर डोरथी, ये डॉक्टर सब झूठ बोलते हैं। जॉन फिर संभल नहीं सकता। जॉन अब जी नहीं सकता। बीस रोज़ की लगातार मेहनतों और अनथक कोशिशों के बाद उसकी सेहत में कुछ इजाफ़ा हो गया था तो उसे कितनी मुसर्रत हुई थी, जैसे शश जहत की दौलत मिल गई हो। कितनी मुसीबतों से वह उसका इलाज करा रही थी।
दफ्तर के मैनेजर से पेशगी मांगी, उसने धुतकार दिया। नौकरी छोड़ गई, डॉक्टरों की खुशामदें की, हत्ता कि उसे कमीने ने ज्वेलरी की गाली तक सुननी पड़ी। उसके दौरान में उसका उसका नौकर तक भाग गया। जॉन के इलाज के साथ साथ घर के सारे छोटे बड़े काम उसे खुद संभालते पड़े और अब उसकी तमाम मेहनत मेहनतों और कोशिशों पर पानी फिर गया था। जैसे साहिल के करीब आए हुए डोरथी को फिर किसी गैर मरई हाथ ने समुंदर के बीच धकेल दिया हो। ये देखकर इतना कितना सदमा हुआ। आह, डूबते को तिनके का भी सहारा ना रहा। समुंदर में समुंदर में डूबी हुई डोरी डोरथी ने सोचा, अगर जॉन मर गया तो जैसे किसी ने उसके सीने पर मीख रख कर जोर जोरे हथौड़े दे मारे हो। उसने झुंझला कर अपने जहन पर उभरती हुई तस्वीर को बड़ी बेदर्दी से नोच फेंका। वह किसी हालात हालत में जॉन को जिंदा रखना देखना चाहती थी। कुछ देर वह खाली ज़हन होकर जॉन को देखती रही, जिसके चेहरे की सुर्खी और उसके खून के साथ बह गई थी। वह जॉन हल्दी की तरह जर्द होकर रह गया था। हड्डियों के ढचर जॉन की तरफ देखते देखते उसने अपने माजी की तरफ झांक कर देखा, जहां वह जॉन के साथ ज़िंदगी की हसीन तरीन लम्हात गुजर चुकी थी। ज़िंदगी का कारवां मुस्कुराहटों और रंगीनों के जलवों में गुजर रहा था। उस वक्त जॉन किस कदर खूबसूरत और वजीहा था कि वह उसे देखती ही रहती और कभी ना थकती। जब जॉन लंबे लंबे डाक भरता भरता हुआ उसके करीब आता और अपने भरे भरे बाजुओं की गिरफ्त में लेकर अपना शहद आगीं होंठ उसके होंठों पर रख देता तो डोरथी को एहसास होता कि जॉन की होंठों की मिठास बू से कुछ ज़रिए उसकी रूह में उतरती जा रही है और उसके जिस्म को ज़र्रा ज़र्रा इस शहद में भीग गया है। और वो सोचती कि काश तमाम ज़िंदगी उसकी कैफियत की लज्जत के सहारे गुजर जानी जाती। उस तरह वो हम्म उस तरह वह जॉन की गिरफ्त की कैद में रहती और सदियां गुजर जा, जाती। ए काश! लेकिन वह फिर जॉन के दफ्तर चले जाने के बाद हद दर्जा मगमूम रहती।
तन्हाई का ये आर्जी एहसास उसके हयात पर कुछ इस तरह मुसल्लत हो जाता कि वह बारहा जॉन को देखने के लिए उसके दफ्तर तक जाने का इरादा कर लेती, मगर सिर्फ इरादा। और जब कभी जॉन की दफ्तर से लौटने में देर हो जाती तो एक हिंदुस्तानी पर्दे में रहने वाली ख़ातून की तरह बेचैन हुआ हवा उठती हो उठती। घर में एक नौकर था। तन्हाई और बेकारी के अज़ियत नाक लम्हों से छुटकारा पाने के ख़याल से वह किसी मसरूफ़ियत में खो जाना चाहती थी और जब उसने अपने इस इंदिया का ज़िक्र जॉन से किया तो जॉन ने सलाह दी कि वह कहीं नौकरी कर ले और जॉन की बातों को कब ना मानती थी। उसने हामी भर ली। थोड़ी दिनों बाद डोरथी एक दफ्तर में नौकर हो गई। दफ्तर जाने से एक घंटा कबल ही वह और जॉन घर से निकल जाते। साइकिल के आगे बैठी रहती और जॉन चलाता रहता। वह साइकिल दूर दो रवैये दरख्तों से खड़ी हुई सड़क के सीने पर मूंग दलती जा रही होती। रास्ते में इक्का दुक्का आने जाने वाले राहगीर नहीं उन्हें बड़ी हसरत भरी नज़रों से देखते रहते। वह साइकिल को को तार पर चरचराती हुई निकल जाती और जब कोई आस-पास आदमी न होता तो जॉन अपना एक चौथाई बोझ उस पर डाल देता और फिर बेख्याली में उसकी गर्दन के बीच नीचे से अपना मुंह लाकर उसके गाल को चूम लेता। साइकिल डगमगा कर रह जाती और ज़ाहिरी गुस्से का मुजाहिरा करती हुई जॉन एक तवील कहकहे लगाता। जॉन उसे दफ्तर में छोड़ कर अपने दफ्तर को हो लेता और जब वह दफ्तर से निकलती तो देखती कि जॉन साइकिल लिए उसका मुंतज़िर है। उन्होंने अपना मामूल बना लिया था। कभी जॉन किसी वजह से ख़िलाफ़ मामूल ना आ सका ख़िलाफ़ मामूल ना आ सका तो फिर वह घर में जाकर जॉन से खूब लड़ती। बिल्कुल अपने पड़ोसी में रहने वाली मुस्लिम मुसलमान औरत की तरह। डोरथी की ज़िंदगी पर जॉन अपनी तमाम दिल आवेज़ियों के साथ छाया हुआ था। दफ्तर में कुछ कर रही हो उस वक्त भी जॉन उसके सामने खड़ा मुस्कुरा रहा होता या उसके गालों को चूमने के लिए बड़े पड़ा रहा बढ़ रहा होता। काम करते वक्त वह चाहती थी कि किसी तरह जॉन उसके सामने ना आ जाया करे। उस तरह तो वह कुछ भी ना कर सकेगी। ऐसे जज्बातियत भी क्या। उसे वह दिन आज भी याद है जब उसने नोटिस लेते हुए बेख्याली में कापी के हाशिए पर बेजा जॉन डार्लिंग लिख दिया था। जैसे उसके करीब से बैठने वाली लड़की ने बताया था, वह चौंक कर उसकी मिटाते महव हो गई थी। कितनी शर्मिंदगी महसूस कर रही थी उस वक्त। और जब और अब जॉन की खांसी निस्बतन कम हो गई थी। शायद दवा और इंजेक्शन से असर क्या था। शायद नकाहत के बाइस वह खांसी ना सकता था। डोरथी एक उगालदान उसके करीब लाई। उसने खंगाल कर उसमें थूक दिया और दिन से करीब करीब खून आना बिल्कुल बंद हो गया, मगर फिर भी थूक के साथ हल्की हल्की सुर्खी आ ही जाती। पलंग के नीचे उगलदान रख कर डोरथी ने पानी का गिलास उसके उसकी तरफ बढ़ा दिया। डॉक्टरों ने कहा, डोरा का क्या मैं मर जाऊंगा? जॉन गिलास वापस देते हुए कहा, जैसे बिल्कुल हार गया हो। कैसी बातें करते हो डार्लिंग, डॉक्टर ने तो उम्मीद दिलाई है कि तुम अच्छे हो जाओगे। देखो ना, खून भी आना बंद हो गया है, टेम्परेचर भी नहीं रहता। ऐसी बा ऐसी बातें सोच कर तुम क्यों अपने हल को हलकान करते हो? खुदा के लिए ऐसी बातें ना किया करो डार्लिंग, खुदा के लिए मेरा कलेजा फट जाता है। और ये कहते कहते डोरथी की आंखें भर आ रही, लेकिन उसकी जब्त कर लिया। आंखों के आंसू आंसू ही में खुश्क हो गए। जॉन चुपचाप खिड़की से आसमान की तरफ देख रहा था। साफ और बेदिमाग आसमान डोरथी की ज़िंदगी की हसीन और पाकीज़ा आसमान की वुसअत को तक रहा था। अचानक उसके चेहरे फेरते हुए कहा, डोरा, तुम्हें याद है वो शाम? हमारी शादी को थोड़े ही दिन गुजरे थे। हनीमून मनाने के लिए हम दार्जिलिंग गए हुए थे। साफ शफाफ झील के किनारे बैठे बैठी तुम मुझे नगमे सुनाया करती थी। बायरन की नज़में, लिप्टन की वो नगमे, टैगोर के गीत, या कभी कभी चांदनी रातों में चांदनी रातों में दरख्त तले moon line moon light and shadow वक्त ज़िंदगी कितनी खूबसूरत थी डोर डोरो। और उस रोज़ जब मैंने तुम्हें शीले की नज़्म सुनाने को कहा तो तुमने यूं ही ना नाज से कहा नहीं। फिर बड़ी देर की मन्नत और समाजत के बाद तुम कितनी पुरसोज़ आवाज़ में गाने लगी थी।
जब तुम नहीं होते, जैसे सारी कायनात तुम्हारी आवाज़ की सहर में डूबी जा रही थी। डार्लिंग, क्या मुझे तुम वो नग़मे आज भी सुनाओगी? वही जो तुमने तुम नहीं होते, वही जो शीले शीले की नज़्म है। और जॉन ने आसमान की तरफ चेहरा फेरते हुए बड़ी मिलजी अंदाज में देखा। जॉन के मना करने के बावजूद डोरथी उसके पलंग पर बैठ गई। उसके बालों पर अंगुलियां फेरते हुए उसकी जी में आया कि कह दे कि उस वक्त उसका कुछ गाना या ना जाएगा गाया ना जाएगा। वह गुजरे हुए खुशी खुशी के लम्हों को याद दिलाकर उसे परेशान नहीं करना चाहती। जॉन का परेशान होना इसलिए सुहाना रूह हो जाता है। वो नहीं गाएगी। तुम गाओगी डार्लिंग। वह जैसे डोर डोरथी के लाशऊरी से आवाज़ आई। हाँ गाऊंगी। और वह गाने लगी, हल्की हल्की मध्यम आवाज़ में, जैसे कोई रूह को ज़ख्मी करता चला जा रहा हो। वह एहसास तक ना हो रहा ना हो रहा हो। मौसीकी जब नक़रई और आवाज़ खुल जाती है, ज़हनी फ़िज़ा में थरथराती रहती है। खुशबू जब मखमली फूल बज़्म बज़मुर्दा हो जाती हैं, उस हिस्स में ज़िंदा रहती है जिसको उसने बेदार कर दिया है। गुलाब की गुलाब की पत्तियाँ जब गुलाब बिखर जाता है, महबूब की सेज पर बिखर दी जाती है। इस तरह उसके तेज़ ख़याल पर जब मेरे पास नहीं होता, ख़ुद इश्क आराम करता है। जब तू मेरे पास नहीं होता, ख़ुद इश्क आराम करता है। रफ्ता रफ्ता जॉन की हालत संभलती जा रही थी, अगरचे उसे खाना वाना हज़म नहीं होता था और इजाबत निस्बतन ज़्यादा होने लगी थी, लेकिन डोरथी डॉक्टरों को यकीन था कि जॉन माइल बसहत है। खून आना कतई बंद हो गया था, बुखार भी नहीं आता। कै और दस्त तो शायद मौके की ख़राबी या या यादों के ज़्यादा इस्तेमाल के बाइस होता था। डोरथी की मेहनत और रुपए ख़िलाफ़ तवक्को ज़ाया नहीं हो रहे थे, लेकिन जैसे जैसे दिन गुज़रते रहे थे, उसे एक फ़िक्र व फ़िक्र फ़िक्र दामनगीर होती जा रही थी। पैसे का ख़र्च ज़्यादा था, आमदनी का रास्ता मसदूद था। उसने अपना हार बेच दिया, सामान खरीद कर दिए, सामान फ़रोख्त कर दिए। बैंक में जॉन के नाम से रखे हुए रुपए जॉन के वालिद मरते वक्त मरते हुए उसे दे गए थे, करीब करीब ख़त्म हो रहे हो गए थे। वो कहाँ जाए और तारीक दुनिया में उसे दूर नज़दीक रोशनी की एक किरण भी ना दिखाई दे रही थी। डोरथी चुप चुप थी। आस पास अंधेरा था। डोरथी जॉनसेन थी जॉनसेन थी, लामार नहीं थी, जो हिंदुस्तान के छोटे से शहर में मुफलिस कलाश पढ़ी थी। कोई भी ना था जो उसकी आँखों में उसे उमड़ते हुए उमड़ते हुए आंसुओं को खुश्क करता, मायूसी के इस तेरा तार माहौल से निकालता। अब तो उसके पास कुछ भी ना था जैसे बीच का जैसे बीच कर वह उसे इलाज कराती। अगर जेवर ना भी हो तो कोई हरज नहीं मैडम, सिर्फ आपका होना काफ़ी है। जैसे दूर, बहुत दूर से एक मनहनी सी आवाज़ आ रही थी। वह बंगाली ज्वेलर उसके अथा तारीख में मीनारा नूर की तरह उभर सा उभर सा गया दिखाई दिया, जैसे डूबते को तिनके का सहारा। बंगाली ज्वेलर डोरथी से अपने जहन पर उभरने वाली तस्वीर को बड़ी बेदर्दी से नोच फेंका। अगर जेवर ना हो, अगर जेवर ना हो, अगर जेवर ना हो। डोरथी ने घबरा घबरा कर अपने कानों में अंगुलियां ठूंस ली। डोरथी, डोरो, तुम बोलती क्यों नहीं? हाँ, वह बोली, मगर जैसे उसके पास बोलने को और कुछ ना रह गया हो। डोरथी, तुम्हें क्या हो गया है? अब मेरी बातों का जवाब भी देना गवारा नहीं करती। कल स्ट्रेप्टोमाइसिन के इंजेक्शन भी नहीं दिलाए जा सके। डॉक्टरों ने सिटी ट्रायम में दाखिल करवाने को कहा था, तुमने वो भी नहीं हो सका। आखिर तुम क्या, क्या चाहती हो कि मैं मर जाऊं? कहते कहते जॉन की आंखें भर आईं। उसकी आवाज़ रुंधा गई और डोरथी की ऐसा लगा जैसे किसी ने सीने में नश्तर चुभो दिया हो। वह तड़प उठी। नहीं नहीं जॉन डार्लिंग, तुम ऐसा ना कहो, तुम खुदा के लिए यूं ना कहो। उसे जी भर आया और वह सब कुछ भूल कर, सब कुछ फरामोश करके उसके गलों से लग गई। डार्लिंग, चुप रहो, चुप रहो। डोरथी और डर डोरथी बद बदस्तूर साइकिल में हवा भरती रही। डार्लिंग, डार्लिंग, चुप रहो, चुप रही।
डो डोरो, तुम मर तुम मर तो नहीं गई? क्या है डार्लिंग? ख्यालों में खोई हुई डोरथी चौंकी और उसने सोचा, काश ऐसा होता, काश वो सब देखने के पहले मर गई होती, ए काश। तुम आज कहाँ जा रही हो डोरो? डोरथी ने पंप साइकिल से निकालते हुए कहा, रोशनी लाने। घर की तारीकी की रोशनी तो चाहिए ही। मैं समझ मैं समझा नहीं, तुम आज क्या कह रही हो? सच कहो कह, कह रही हो डार्लिंग। पड़ोस वाली मुसलमान औरत कहती है, जन्नत भी फू, फूल होते हैं और जहन्नुम में आग। मैं आज जहन्नुम जा रही हूँ, जहन्नुम से रोशनी लाने। उसकी आवाज़ में दर्द था, रूहानी कुर्ब और अजियत का पुरतो था। वह बाहर निकल गई और दूर दूर पर मकान और दरख्तों से घिरे हुए सुनसान और ब्याह की छाती की तरफ तन्हा रहने वाली सड़क के सीने पर डोरथी की साइकिल मूंग दलती हुई आहिस्ता आहिस्ता चलने लगी। आहिस्ता जैसे आहिस्ता आहिस्ता जैसे चक्की की हवा निकल गई हो, चक्के की हवा निकल गई हो। डोरथी की साइकिल पर बैठे अपने माहौल से लापरवाह सोच के समुंदर में डूब रही। आज उसे ये सब कुछ करना पड़ेगा। आज वो खुद उसी उसी पिस्ती में गिरने जा रही है। कच्चे धागे से बंधी हुई एक गैर महसूस ताकत के मातहत सोचती हुई आँखों से बह बह आने वाले सैलाब को रोके हुए। सुर्ख ईंटों से बनी हुई गिरजा की इमारत उस करीब से आ गई थी। उसकी निगाहें आज ही आप यीशु मसीह को मुजस्समे पर जाग जागी। यीशु के दोनों हाथ खुले हुए थे, जैसे वह किसी अपने को किसी वह किसी अपने को पनाह में ले लेना चाहता हो, और उसके चेहरे पर एक नूरानी मुस्कुराहट थी। वह उसके होंठ बल रहे थे, जैसे कह रहा हो, लड़की उठ, लड़की। उसने पुश्ती से उठा, उठ खड़ी, उठ लड़की उठ। डोरथी की आंखों में आंसू आ गए। उसने जी में आए कि उसे आवाज़ पर लब्बैक कहे और यसु मसीह के कदमों पर गिरकर इतना रोए कि उसका सारा दर्द, सारा गम बह जाए। लेकिन जॉन, उसकी साइकिल आगे बढ़ गई। लड़की उठ, उस पस्ती से उठ। यसु मसीह की आवाज़ उस ताक़ुब कर रही थी, लड़की उठ। और।
और उसकी साइकिल जैसे आप ही आप एक चक्कर काट कर घूम गई और डोरथी उतर कर यीशु मसीह के कदमों पर गिर पड़ी और पहरों रोती रही। और जब यीशु मसीह कदमों से अलग हुए तो फ़िज़ा पर धुंध लगा छाने लगा था। उसने महसूस किया जैसे वाकई उसके दुख का बार गर्म हो गया हो, पड़ गया हो। उसे जॉन का ख़याल आया और वह साइकिल लिए तेज़ी से अपने घर की तरफ लौटी। उसने सोचा वह जाके जॉन के सीने से चिमट लेगी और कहेगी, देखो डार्लिंग, मैं कितनी बशाश हूँ, देखो मैं रोशनी ले आई, एक मुक़द्दस रोशनी। जब वह अपने कमरे में दाखिल हुई तो देखा कि कमरे में धुंध लगा गहरा हो गया है और उसके धुंध लगे में जॉन बेखबर सो रहा है और बेख्याली में उसका एक हाथ पलंग से बाहर लटक रहा है और ये कमरे में उसका गाया हुआ शीले का नगमा अभी तक गूंज रहा है। गुलाब की पत्तियाँ, जब गुलाब बिखर जाता है महबूब की सेज पर बिखर दे दी जाती है। जब गुलाब बिखर जाता है महबूब की सेज पर बिखर दी जाती है। इस तरह तेरे ख़याल पर जब मेरे पास नहीं होता, खुद इश्क आराम करता है, खुद इश्क।